नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको एक बहुती बहतरीन प्लांट दिखाने जा रहा हूँ और यह प्लांट मैं अपने सहर की एक नर्सरी रिया नर्सरी से लेकर आया हूँ यह प्लांट मैं मतर 150 रुपे में लेकर आया हूँ और इस प्लांट का लाने का मेरा एक यूदिश्य है कि इस प्लांट पर हमें दो बहत्रीन मसालों के प्लांट मिल जाते हैं जो पत्ते आप देख रहे हैं यह दालचिनी के पत्ते हैं इस एक प्लांट पर ही दो बैतरीन वराइटी के मसालों के पोदे ग्राप्टिंग की होए हैं इसके पत्तों के आकार में अंतर है और दूसरी जो पोदा आप दिया है देख रहे हैं यह है तेज पत्ते के लिप्स है दोनों के पत्तों में बहुत ही ज़्यादा अंतर है दोस्तों प्लांट बहुत ही सवस्थ है इसलिए यह है प्लांट में नर्सरी से लेकर आया हूँ और सबजीयों के अंदर इन दोनों ही मसालों के पोदों का बहुत ही ज़्यादा मैत्तों होता है यह पोदे का ग्राप्टिंग हिस्टा है जहां पर दाल चीनी के पोदे को ग्राप्टिंग त्या हुआ है प्राप्टिंग प्राप्टिंग है आज इस प्लांट को हम गंले के अंदर सिफ्ट करेंगे दोस्तों इसके लिए हमने नॉर्मल गार्डन सोईल ली है और कुछ साप कमपनी का फंगी साइड लिया है एक गंले इस गंले में हम यह प्लांट लगाएंगे दोस्तों सबसे पहले हम फंगी साइड को मिट्टी में अच्छी परकार से मिलाएंगे ताकि अगर मिट्टी में कोई फंगस बज़रा हो तो हमारे पोधे को किसी परकार का नुक्सान नहीं हो अच्छी परकार से मिट्टी में फंगी साइड मिला लिया गया है दोस्तों इसके बाद कटर की साइटा से हम ओदे की फैली को काट रहे हैं और यह देखिए दोस्तों इसकी जड़े काफी सवस्त हैं इसके बाद गमले के नीचे जो छेद हैं उन पर हम तूटे हुए दिये लगा रहे हैं ताकि जो अक्ष्टा पानी होता है वह नीचे से बाहर निकल जाए इसके बाद गमले के अंदर मिट्टी डाल रहे हैं दोस्तों और गमले के बीच में थोड़ी सी जगए बना कर इस प्लांट को लगाएंगे पहले हम इस प्लांट को उस समय के लिए गमले में रखेंगे और उसके बाद अपने गार्डन में सिप्ट कर देंगे अब हाथ की साइटा से अच्छी परकार से मिट्टी को दबा रहे हैं ताकि बोदे के बराबर में किसी भी परकार की अक्षजिन ने रहे इसके बाद वोदे में पानी डाल दिया रहा है दोस्तों इस प्लांट को हम कुछ समय के लिए अपने घर में ही रखेंगे और उसके बाद इसको अपने गार्डन में ले जाएंगे कुछ और प्लांट हमने अपने मकान में लगाई हुए हैं यह सभी पोदे हमने चोटे चोटे गमलों में लगाई हुए हैं दोस्तों यह आम का पोदा है दोस्तों और यह प्लांट पत्थर चटे का प्लांट है और कुछ सिनेक प्लांट भी हमने लगाई हुए हैं इस गमले में भी हमने सिनेक प्लांट लगाई हुए हैं और यह है एक प्रोटोन का पोदा भी गमले में लगाया हुआ है इस छोटी से गमले में कुछ पीपल के प्लांट लगे हुने हैं यह भी प्ल का प्लांट है दोस्तो और यह एक प्लांट बढ़का भी लगाया हुआ है और एक कोने में हमने मनी प्लांट लगाई हुई है मनी प्लांट की रूट्श देख देख सकते हैं दोस्तो दिवार पर बिल्कुल नीचे की तरफ फैली हुई है अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें हमारे चनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चनल को सब्सक्राइब करें